Welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूँ आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ Kendriya Vidyalaya का क्लास थर्ड का हिंदी का Annual Exam के question paper के वे क्वेश्चन जो बार बार रिपीट होते हैं। इस वीडियो में हम लोग आपकी किताब के अंदर से वे सारे प्रश्न को डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी प्रैक्टिस आपको ज़रूर करनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं गद्यांश को ध्यान में रखते हुए आपके लिए प्रश्न को डिस्कस करूंगा। तो जैसे आपके एग्जाम में आता है कि आपको गद्यांश को पढ़ करके उसके बाद अपने उत्तर लिखने होते हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए पहला प्रश्न जो होगा या पहली जो पठन पोर्शन जो आपका है उसके अंदर के प्रश्न को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ आपको इंस्ट्रक्शन दिया रहता है कि निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी कि एक छोटा सा गद्यांश आपको दिया जाएगा आपके एग्जाम के अंदर, जिसे आपको पहले पढ़ना होगा और पढ़ने के बाद उसके उत्तर भी आपको बताने होंगे जो उसके आधारित पर प्रश्न होंगे। चलिए पढ़ते हैं। एक जंगल में एक हिरन अपने परिवार के साथ रहता था। उस हिरन का एक बच्चा भी था। एक दिन हिरन के बच्चे की खरगोश से दौड़ हुई। हिरन का बच्चा खरगोश से आगे निकल गया। उसने जंगल पार कर लिया, खेत पार कर लिया, नदी पार कर ली, परंतु पहाड़ पार नहीं कर पाया और पहाड़ से टकराकर जोर जोर से रोने लगा। बंदर ने उसके मलहम लगाया और चुप करने की कोशिश की, पर असफल रहा। भालू आया, उसने भी कोशिश की, पर हिरन का बच्चा चुप नहीं हुआ। फिर हिरन की माँ आई और उसने उसे प्यार किया और कहा, चलो उस पत्थर को मारकर आए। हिरन के बच्चे ने उसे रोक लिया और कहा, अगर हम उसे मारेंगे तो वे भी रोने लगेगा। उसकी बात सुनकर सभी हंसने लगे। यानी इसके अंदर हमने हिरन के परिवार के बारे में जाना पहले कि हिरन का एक छोटा बच्चा है और वो खरगोश के साथ, खरगोश के बच्चे के साथ रेस लगाता है। और जब रेस लगाता है जंगल के अंदर तो फिर वो खेतों को पार कर लेता है, नदी को पार कर लेता है, पहाड़ को पार नहीं कर पाता। जब पहाड़ नहीं पार कर पाता है तो रोने लग जाता है। तो बंदर कोशिश करता है, उसे मलहम लगा करके उसे चुप करने की कोशिश करता है, लेकिन वो असफल हो जाता है, यानी कि उसे चुप नहीं करवा पाता। भालू भी प्रयास करता है, वो भी नहीं करवा पाता है। ठीक है, तो सभी जानवर एक एक करके प्रयास करते हैं, लेकिन हिरन का जो बच्चा है वो चुप नहीं होता, रोना बंद नहीं करता। जब हिरन की माँ आती है तो उसे प्यार करती है और कहती है, चलो पत्थर ने तुम्हें रुलाया है, चलो उसको मार दे। तो हिरन का बच्चा कहता है कि अगर हम पत्थर को मारेंगे तो पत्थर भी रोने लग जाएगा। और जब ये सब बात सभी सुनते हैं, सब लोग हंसने लग जाते हैं। ठीक है, तो ये छोटा सा गद्यांश था, उम्मीद है आपको अच्छा लगे लगा होगा। अब इसके आधार पे आपके लिए प्रश्न कैसे पूछे जा सकते हैं, चलो उनको देखते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, हिरन और उसका परिवार कहाँ रहता था? तो आप लोग जानते हो, आपने अच्छे से पढ़ा है, तो आप बताओगे सर यह जंगल में रहता था, तो आप अपना उत्तर जंगल लिख सकते हो। दूसरा प्रश्न, हिरन के बच्चे की दौड़ किससे हुई थी? तो आप लोग जानते हो खरगोश के साथ उसने रेस लगाया था, दौड़ लगाई थी, तो आप खरगोश पर टिक लगा दोगे, अपना उत्तर लिख लोगे। तीसरा प्रश्न, हिरन के बच्चे ने दौड़ते समय क्या क्या पार किया? नदी पार किया था, पहाड़ पार किया था, जैसे आपको अलग अलग उत्तर दे रखे हैं, जंगल पार किया था, खेत पार किया था, नदी पार किया था। यानी ये जो दूसरा उत्तर आपको दे रखा है ये बिल्कुल सही है। यानी जब उसने खरगोश के साथ रेस लगाई थी तो जंगल को भी पार कर लिया था, खेत को भी पार कर लिया था और नदी को भी पार कर लिया था, लेकिन पहाड़ को पार नहीं कर पाया था, है ना। तो आप इस उत्तर को अपने प्रश्न के इस उत्तर में लिख सकते हैं। उसके बाद चौथा प्रश्न है, हिरन का बच्चा किससे टकरा गया? तो वो पहाड़ से टकरा गया था और जब उसे चोट लगने लग गई थी, ठीक है, तो आप उसे पार नहीं कर पाया था। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, हिरन के बच्चे को मलहम किसने लगाया था? तो आप लोग जानते हो बंदर ने लगाया था। तो आप अपना उत्तर लिख सकते हो। तो इस तरह से आपके एग्जाम के अंदर भी एक गद्यांश आपको दे दिया जाएगा। जैसे ये गद्यांश है, आपने इसे पकड़ा, पढ़ा, आपने इसे अच्छे पढ़ने के बाद जो भी प्रश्न थे इसके आधार पर आपने उसके उत्तर लिख दिए। अब हम लोग बात करते हैं कि आपकी किताब के अंदर से जो भी कहानी, कविता आप लोग पढ़ते हो उसके आधार पे क्या-क्या व्याकरण के प्रश्न हो सकते हैं। जैसे छठा प्रश्न देखो, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द चुनिए। जैसे अब ये घोड़ा, सांप, शेर, बकरी, तो यहाँ बकरी क्या है, स्त्रीलिंग है, तो इस पर आप टिक लगा देंगे, अपना उत्तर लिख लेंगे। यानी कि स्त्रीलिंग पुल्लिंग वाले प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान होनी चाहिए। सातवां प्रश्न देखो, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी आपको छोटा सा वाक्य दिया जाएगा, उसके लिए आपको एक शब्द में उत्तर लिखना होगा। जैसे यहाँ आपको बोला जा रहा है अपने टूटे हुए जूते की मरम्मत कराने आप किसके पास जाएंगे? तो जू, जू, जैसे आपके जूते यानी शूज़ वगैरह जब खराब हो जाते हैं तो आप लोग किसके पास जाते हो? मोची के पास जाते हो, वो आपके जूते को सिल देते हैं। तो अपना उत्तर आप लगा सकते हो मोची के पास, ठीक है। अच्छा, आठवां प्रश्न देखो, अपना शब्द का विलोम लिखिए। अपना यानी कि मेरा अपना, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग अपने बातचीत में प्रयोग करते हैं, तो अपना का क्या होता है, वो विलोम उल्टे शब्द पराया होता है, तो आप पराया पे अपना उत्तर लगा सकते हो। यानी आपको ये ध्यान में रखना है कि आप घर पे जब प्रैक्टिस कर रहे हैं तो विलोम शब्द यानी जिसके उल्टे अर्थ निकलते हैं उनके भी आपको अभ्यास करना है, ठीक है। इसके अलावा वचन बदलों का भी अभ्यास करना है, पर्यायवाची का भी अभ्यास करना है, ठीक है। तो ये सब प्रश्न आपके व्याकरण वाले पोर्शन के अंदर आते हैं। अब हम लोग किताब के अंदर जो कहानी पढ़ी है ना अपने, ठीक है, उसके अंदर कुछ कुछ अक्षर आते हैं, शब्द आते हैं, जिन्हें हम सही करके लिखने वाले प्रश्न यानी वर्तनी वाले प्रश्न की बात करते हैं। जैसे नौवां प्रश्न देखो, इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कि ये जो अक्षर आपको दे रखे हैं इनको सही से लगा करके यानी उचित शब्द बनाने के लिए आपको बोला जा रहा है। जैसे अब यहाँ पे अलग अलग तरीके से शब्द लिखे गए, सबसे सही शब्द कौन सा लग रहा है आपको ये बताना है, ठीक है। ल, री, म, य, अब ये सब है तो जैसे मरियल, ठीक है, तो मरियल मुझे सही शब्द लग रहा है, तो जो थका हुआ हो, मतलब बिल्कुल थका हुआ, ढंग से काम नहीं करता, मरियल तरीके से काम करता है, यानी कि तो उस पर हम टिक लगा सकते हैं। अब कहोगे सर यहाँ पे ना मरियल दो तरीके से लिखा हुआ है, तीन तरीके से लिखा है, सबसे सही वाला तो मुझे ये लग रहा है, तो इसमें मैं टिक लगा लूँगा, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जिनको आपको शुद्ध शब्द को यानी जो सही से लिखे उनको पहचानना होगा। जैसे ठंडी, बीमार, धुआं, साबुन। तो साबुन मुझे सही लग रहा है तो इसमें मैं टिक लगा लूँगा। धुआं में बिंदी आनी थी, नहीं लगी। बीमार में बड़ी की मात्रा आनी थी, वो भी नहीं लगी। ठंडी में चंद्रबिंदी की जरूरत नहीं थी, ठीक है, इसमें से बिंदी से काम चल जाता। तो ये सब गलती थी। सही शब्द हमारा क्या है? साबुन है, तो साबुन पे टिक लगा लेंगे। यानी शुद्ध शब्द वाले प्रश्न भी आएंगे जिसमें आपको शुद्ध शब्द पहचानने होंगे। कई बार आपको गलत दे दिए जाएंगे जिसमें से आपको सही शब्द छांटने होंगे। अच्छा, अब किताब के अंत में जो प्रश्न होते हैं ना, जैसे आप कोई कहानी पढ़ते हो उसके बाद या कभी कविता पढ़ते हो उसके बाद जो प्रश्न होते हैं उनकी बात करते हैं। गद्य का मतलब होता है कहानी, जो भी कहानी आपने किताब के अंदर पढ़ी उस कहानी के आधार पर प्रश्न। पद्य का मतलब होता है कविता, जो भी कविता आपने पढ़ा है उस कविता के अंत में जो प्रश्न होते हैं उनकी बात कर लेते हैं। यहाँ आपको बोला भी जाएगा कि एक वाक्य में उत्तर दीजिए। जैसे ग्यारहवां प्रश्न देखो, इसमें आपको बोला जा रहा है क्यूजी मल बात बात पर क्या पूछते थे। वो क्या बोलते थे, एक बच्चा था वो क्या करता था हमेशा क्यों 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 ऐसा बोलता रहता था। क्या बोलता था? क्यों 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 क्यों, हर बात पे क्यों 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 बोलता रहता था, इसलिए उसका नाम क्यूजीमल पड़ गया था। तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हो क्या बोलता था वह, क्यों क्यों बोलता रहता था। अच्छा, बारहवां प्रश्न देखिए, इसमें आपको बोला जा रहा है अवंती ने किसकी दुकान खोली थी? तो उसने कपड़ों की दुकान खोल रखी थी, कपड़े की रंगाई की दुकान कपड़े खोल रखी थी। तो आप लिख सकते हो कपड़े की रंगाई की दुकान थी उसकी, ठीक है, तो कपड़े की रंगाई की दुकान, ये अपने उत्तर में आप लिख सकते हैं। अच्छा, अगर आपने कहानी अच्छे से पढ़ी है तो इस तरह के प्रश्नों का उत्तर आप आसानी से दे सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, जिसमें आपको बोला जा रहा है दोनों बिल्लियों में से रोटी पहले किसने देखी थी। देखो इसके अंदर आप लोग कहानी पढ़ी थी आपने, दो तरह की बिल्ली थी इसके अंदर, एक थी काली बिल्ली, एक सफेद बिल्ली। चलिए आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए भाई सबसे पहले रोटी किसने देखी थी, सफेद बिल्ली ने या फिर काली बिल्ली ने? ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। अगर आपने ढंग से नहीं पढ़ा है पाठ तो भाई गड़बड़ हो गई भाई यहाँ पे तो। अगर आपने पढ़ा है तो फटाफट बता सकते हो कि सफ़ेद बिल्ली या फिर काली बिल्ली। अच्छा, उसके बाद है अगला प्रश्न, चौदहवां प्रश्न, जिसमें आपको बोला जा रहा है कौन कौन से अनाज की रोटियां बनाई जा सकती है। देखो गेहूं से, गेहूं का जो आटा होता है, ठीक है, उसकी तो रोटी सब लोग खाते हैं। उसके अलावा मक्के की रोटी भी खाते हैं, मक्के की, तो मक्के, मक्का लिख सकते हो, मक्के नहीं मक्का लिखेंगे, ठीक है, तो आप मक्का लिख सकते हो। उसके अलावा जो और भी बहुत सारी चीज़ों की रोटियां बनती है, ठीक है, तो वो उन सब चीज़ों के नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। पंद्रहवां प्रश्न है, नारियल के खोल में कौन घुस गया था? तो आप लोगों ने सांप के बारे में पढ़ा था कि, कि एक बच्चे के बारे में कि वो, वो खेल रहा था अपने अहाते में, यानी अपने आंगन में खेल रहा था और उसके अंदर सांप घुस, घुस गया था खोल के अंदर। तो आपने पढ़ा भी था जब मुझको सांप ने काटा, कहानी याद है ना या भूल गए हो? तो वहां से ये प्रश्न पूछा जा रहा है, तो आप अपना उत्तर सांप लिख सकते हो।
इसके बाद अगला है, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं बच्चों जिसमें आपको ना थोड़ा बड़ा करके लिखना होता है, यानी कि आपको ज़्यादा वाक्य का प्रयोग करना होता है, दो वाक्य, तीन वाक्य, चार वाक्य, पांच वाक्य, इस तरह से करना होता है, यानी कि बड़े अंक वाले प्रश्नों की बात करते हैं। जैसे सोलहवां प्रश्न देखो, यदि किसी की नाक से खून बहने लगे तो प्राथमिक उपचार के तौर पर आप क्या करेंगे? नाक से खून बहेगा, प्राथमिक उपचार का मतलब होता है फर्स्ट एड। जैसे अपन क्लास में भी किसी को चोट लग जाती है तो टीचर क्या करते हैं, फर्स्ट एड लगाते हैं। तो जब किसी के नाक में से खून बहने लग जाए तो हम लोग क्या करेंगे कि उसके नाक को थोड़ा गर्दन को ऊपर करके, ऊपर करने के लिए बोलेंगे उसे, है ना, और जहाँ पे भी खून बह रहा होगा उसे थोड़ा सा दबा के रखेंगे, और नहीं तो फिर उसे मेडिकल रूम लेके जाएंगे और फिर जो भी नर्स मैडम होगी, डॉक्टर मैम होंगी, वो उन्हें ठीक कर देंगी, है ना। तो ये आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। सत्रहवां प्रश्न देखो, गुठली वाले चार फलों के नाम लिखो। एक तो आपका बहुत फेवरेट है, आम खाते हो उसके अंदर गुठली होता है, लीची खाते हो उसके अंदर भी गुठली होता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे फल होते हैं जिसके अंदर क्या होता है, गुठली होता है, ठीक है, तो उनके नाम आपको यहाँ पे लिख देने। अठारहवां प्रश्न देखो, इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है आपको कौन सा पेड़ सबसे अच्छा लगता है और क्यों। अब देखो बहुत सारे पेड़ होंगे, उनमें से जो भी आपको पसंद है अपने हिसाब से। कुछ बच्चे कहेंगे सर मुझे बड़े बड़े पेड़ पसंद है क्योंकि हम उसमें झूला झूल सकते हैं। कुछ कहेंगे सर मुझे आम का पेड़ पसंद है क्योंकि आम खाने को मिलता है। तो जोन सा भी पेड़ पसंद है, जैसे आम का पेड़ पसंद है तो आम का पेड़ लिख सकते हो, या फिर जो भी है वो बता सकते हो, और कारण भी बताना, जैसे क्यों बोला गया तो कारण भी, इससे हमें खाने को आम मिलता है तो आप लिख सकते हो खाने को, खाने को आम मिलता है, तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हो इस तरह से खाने को आम मिलता है। या फिर जोन सा भी आपको पसंद है ना पेड़, उस पेड़ के बारे में बताना है और क्यों पसंद है तो वो भी बता दोगे तो आपको पूरे अंक मिल जाएंगे, ठीक है। कुछ प्रश्न और देख लेते हैं, जैसे ये उन्नीसवां प्रश्न देखो, इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कुछ रेंगने वाले जानवरों के नाम लिखो। जैसे सांप एक रेंगता है, उस, उसका नाम लिख सकते हो। इसके अलावा कुछ और भी जानवर हैं जो रेंगते हैं, उनके नाम आप यहाँ लिख सकते हो। एक प्रश्न और करते हैं, सर्दियों के समय में खाई जाने वाली कुछ वस्तुएं के नाम लिखो। देखो सर्दी के समय आप लोग क्या क्या खाते हो, एक तो बोलोगे सर हम लोग गाजर का हलवा खाते हैं ना, तो खाने जाने वाली चीज़ों में से सबसे ज़्यादा बच्चे पसंद करते हैं गाजर का हलवा, ठीक है, तो आप लिख सकते हो गाजर का हलवा, ठीक है। सूप भी पीते हो वो भी लिख सकते हो, यानी कि गर्म चीज़ें जैसे मूंगफली खाते होगे तो आप मूंगफली लिख सकते हो, गजक खाते होगे गजक लिख सकते हो, गुड़ पट्टी जैसे बोलते हैं वो भी लिख सकते हो। तो जोन जोन सी चीज़ें आप खाते हो ना सर्दी के समय में, उन सब का आपको यहाँ पे नाम लिख देना है। एक दो तीन नंबर डाल के भी लिख सकते हो आप, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारे प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इन सब की ना अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए घर में आंसर राइटिंग की, यानी लिख लिख कर प्रैक्टिस करिए, ताकि अगर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए तो आप अच्छे नंबर ला सको, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूँ। और हाँ, चैनल जो कि ये मेरे नाम से है Mr. Krishna Shah, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा आप मेरा FRIENDS@PREPARATION जो कि मेरा मेन चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जहां आपको भी बहुत सारी वीडियोस मिलती है, आपके चैप्टर वाइज सारी वीडियो मिलती है हर एक क्लास की। और इसके अलावा आपको जो Annual Exam के जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं वो भी मैंने करवा रखे हैं, उसकी भी वीडियो ऑल सब्जेक्ट की आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। अब तक तो आपको मेरी आईडी भी याद हो गई होगी, at the rate Mr. Krishna Shah, जहाँ आप मैसेज करके अपने डाउट्स वगैरह मुझसे पूछ सकते हो। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.